Hello students, I'm Professor Neeta. Welcome in our free education channel EnglishMaster. Today we are going to learn class 4 unit number 1. The second lesson is Aesop's Fables. Okay, या फिर आप इसको ऐसे भी प्रोनाउंस कर सकते हो Aesop's Fables. ठीक है, आपको जो भी प्रोनाउंसिएशन सिंपल लग रहा है वैसे आप प्रोनाउंस कर दीजिए। जैसे कि हम नॉर्मली क्या यूज करेंगे, Aesop's Fables, यानी कि ईसॉप्स की दंतकथाएँ, कहानियाँ। और इससे पहले का मैंने जो फर्स्ट लेक्चर है वो अपलोड कर दिया, आपने अगर चेक नहीं किया होगा तो चेक कीजिए। Parents, I would like to suggest you please visit our channel, check all the lessons which I have uploaded in the EnglishMaster textbook series for class 4, and like, share, subscribe करना मत भूलिएगा। And, uh, of course notification bell icon पे क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आपको नेक्स्ट लेक्चर अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। And before starting the lecture, I would like to, uh, share my, uh, thanks to all the parents and all the students. जो भी आपका, uh, कमेंट्स थ्रू प्यार आ रहा है ये EnglishMaster सीरीज को, टेक्स्ट बुक सीरीज को, तो I am really very very happy. इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा। Let's start. यहाँ पे देखिएगा Class 4 के जो स्टूडेंट्स हैं, फोर्थ स्टैंडर्ड में जो स्टूडेंट्स हैं अभी महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का आपका जो सिलेबस है 2020 का, उसमें फर्स्ट आपकी पोएम है जो मैंने ऑलरेडी पढ़ा के अपलोड कर दिया है लेसन, तो आप ज़रूर चेक कीजिएगा। This is the second unit number 1। The second lesson is Aesop's Fables, यानी कि ईसॉप की जो कहानियाँ हैं, दंतकथाएँ यानी कि कहानियाँ, वो हम सुनेंगे आज। एंड मैंने each and every word I have translated in Hindi and pronunciation भी यहाँ पे दिया है जो आपको समझ में आने के लिए हेल्प करेगा। पेरेंट्स, आप भी ये पढ़ के अपने बच्चों को पढ़ा सकते हो एंड बच्चों को अगर आप डायरेक्टली ये लेक्चर दिखाते हो तो उनको भी समझ में आ जाने के लिए आसानी हो जाएगी। Let's start. Fables are short stories that have a moral or message. Fables are short stories that have a moral or message, यानी कि दंतकथाएँ ऐसी छोटी कहानियां होती है जिनमें एक नैतिकता या संदेश होता है। मॉरल यानी नैतिक मूल्य जो होते हैं हमारे, एंड मैसेज यानी कुछ तो बच्चों को पॉजिटिव मैसेज उसके थ्रू जाता है कि उनको लाइफ की तरफ देखने का जो उनका एटीट्यूड है that will be goes positive. Positivity उनमें बढ़ने के लिए ये जो छोटी-छोटी दंतकथाएं ये हेल्प करती है। Fables are short stories that have a moral और मैसेज। दंतकथाएं छोटी कहानियां होती हैं जिनमें एक नैतिकता या संदेश होता है। फेबल्स यानी दंतकथाएं, शॉर्ट यानी छोटी, स्टोरीज यानी कहानियां। ओके, मॉरल यानी नैतिकता और मैसेज यानी संदेश।
Next जो सेंटेंस है वो पढ़ेंगे हम। For us something to learn and keep in mind as we grow up, most of the fables have animal. For us हमारे लिए, समथिंग टू लर्न कुछ सीखने, एंड और कीप इन माइंड ध्यान में रखने के लिए, एज वी ग्रो अप जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, ग्रो अप यानी बड़े होना, मोस्ट ऑफ द फेबल्स जो अधिकांश दंतकथाएं होती हैं, हैव एनिमल जिनमें कि अलग-अलग जो एनिमल्स है, जो पशु है, कैरेक्टर्स उनके जो किरदार है, who think and act just like human beings, जैसे कि ऐसे दिखाया जाता है कि जो भी जानवर है या फिर जो पशु हैं उनको उनके जो किरदार हैं जो इंसानों की तरह सोचते और काम करते हैं। थिंक यानी सोचना, एक्ट यानी करना, जस्ट लाइक ह्यूमन बीइंग यानी मनुष्य की तरह, इंसान की तरह। It is believed that many of the fables were first told by a wise person called Aesop. It is believed, believe यानी क्या? मानना, विश्वास करना। यह माना जाता है कि, दैट का मतलब हो गया कि, मेनी ऑफ द फेबल्स की कई दंतकथाएं, वर जो थी, फर्स्ट टोल्ड बाय सबसे पहले जो बताया गया है वो एक बुद्धिमान व्यक्ति ने बताया है जिनका नाम था ईसॉप। इसलिए आपके इस लेसन का नाम है ईसॉप फेबल्स और इसमें दो कहानियां हैं जो हम आज पढ़ने वाले हैं। Aesop lived hundreds of years ago in a country called Greece. ये जो ईसॉप थे ये सौ सालों पहले कहाँ रहते थे? ग्रीस में रहते थे। His stories became so popular, उनकी कहानियां इतनी लोकप्रिय हुई, पॉपुलर यानी लोकप्रिय, that people pass them on from generation to generation, कि लोग उन्हें पीढ़ी से पीढ़ी तक पारित करते रहे, आगे बढ़ाते रहे। मेनी यानी अनेक, proverbs and sayings that we use today are based on these fables. Here are two well known fables, यानी कि प्रोवर्ब्स यानी जो नीति वचन है और जो कहावतें हैं, प्रोवर्ब्स आर सेइंग नीति वचन और जो कहावतें हैं, that we use today are based, जिनका आज उपयोग किया जाता है वे आधारित है, बेस्ड यानी आधारित, ये उन, इसी दंतकथाओं पर आधारित है। Here are two well known fables, यहाँ हम दो प्रसिद्ध दंतकथाएं पढ़ने जा रहे हैं। सो आई होप कि आपको समझ में आ गया है कि Aesop is from the Greece country And these two stories we are going to learn, these are two fables. आपके सिलेबस में इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन आंसर्स भी पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन आंसर या फिर ब्रेनस्टॉर्मिंग का जो सेशन होगा वो हम अलग से ले लेंगे। आज हम आपका लेसन पढ़ने के लिए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट हमारा जो Aesop's Fables का जो इंट्रोडक्शन था जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया गया है वो फिनिश्ड हो गया है। अभी हम बढ़ रहे हैं फर्स्ट जो हमारी फेबल जो कहानी है उसके पास। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है? The stag at the pool. आपने ये देखा, स्टैग यानी बारह सिंगा। ये हिरन की तरह ही दिखता है, लेकिन इसके जो सींग होते हैं, इसके सींग बहुत ही बड़े-बड़े होते हैं और यहाँ पे छह और यहाँ पे छह, इस तरह से इसे बारह सिंगा नाम पड़ा है। The stag at the pool, बारह सिंगा जो पूल की तरफ चला गया था, उसकी आज हम स्टोरी पढ़ेंगे। Look at this, this is a very beautiful picture. ये आपको बताता है कि जो स्टैग है, the stag at the pool. अब ये स्टोरी में हम पढ़ेंगे कि इनको क्या बताना है हमें स्टोरी थ्रू। वन डे, एक दिन, a beautiful stag came to a pool of clear water. One day a beautiful stag came to a pool of clear water. एक दिन एक बहुत ही सुंदर बारहसिंगा पूल के पास आ गया जहाँ पे बहुत ही स्वच्छ पानी था। As he bent down to drink, जैसे ही वो नीचे झुका पानी पीने के लिए, he saw, उसने देखा, his own reflection on the water. Reflection यानी क्या? परछाई। उसने पानी में अपनी खुद की परछाई देखी क्योंकि पानी बहुत ही क्लियर था, साफ पानी में हमें अपनी परछाई दिखती है। He was delighted with what he saw. उसको बहुत ही अच्छा लगा जो उसने देखा खुद की परछाई को पानी में। इंस्टेड ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, पानी पीने के बजाय, इंस्टेड यानी कि उसके बजाय उसने क्या किया? He kept looking at his own reflection. वो खुद की परछाई को पानी में देखता रहा। How handsome I look, मैं कितना सुंदर दिखता हूँ। He said to himself, उसने खुद से ही बोला कि मैं कितना सुंदर दिखता हूँ। How beautiful are these curving antlers. और उसने क्या कहा कि मेरे जो कर्विंग एंटलर्स है यानी कि उसके जो सींग है, कर्विंग यानी जो गोल गोल ऊपर की ओर बढ़ते गए थे, कर्व यानी कि टेढ़े मेढ़े। How beautiful are this curving antlers, मैं कितना सुंदर दिखता हूँ, मेरे जो सींग है, एंटलर्स यानी कि सींग्स, कर्विंग, कर्विंग का मैं आपको मीनिंग बता देती हूँ तो आपको फिर समझ में आने के लिए आसानी हो जाएँगी। कर्विंग यानी कि घुमावदार या फिर जो मुड़े हुए रहते हैं वो। How handsome I look, he said to himself. How beautiful are these curving antlers. मैं कितना सुंदर दिखता हूँ, मेरे सींग ये जो मुड़े हुए सींग हैं ये कितने सुंदर दिखते हैं। How they add to my beauty, ये मुझे मेरी सुंदरता में कैसे मिल गए। How graceful they look, how graceful they look, यानी कि ग्रेसफुल का मतलब भी होता है सुंदर, ये कितने सुंदर दिखते हैं। Then he moved, then he moved nearer and saw his legs reflected in the pool. उसके बाद उसने क्या देखा, उसके खुद के लेग्स यानी कि पैरों को देखा। He was quite disgusted. Okay, अभी उसको बहुत ही बुरा लगा। उसने जब अपने पैर देखे वो निराश हुआ। डिस्गस्टेड यानी कि बुरा लगना, निराश होना। He was quite disgusted. Look at my legs. ऊ, उसने क्या बोला कि देखो मेरे पैर कैसे हैं। They are so ugly. Ugly यानी कि बहुत ही गंदे, ये बहुत ही गंदे दिखते हैं। All spindly with small feet, ये नीचे से कितने छोटे छोटे हैं। How I wish that nature had given me legs worthy of my stately antlers. ये how I wish that nature यानी कि मैं ये कैसे मानूं कि निसर्ग ने यानी कि नेचर ने मुझे ये कैसे पैर दिए हैं। मेरे जो सींग है वो कितने सुंदर है, लेकिन मेरे पैर देखो कितने गंदे दिखते हैं। As he was brooding in this way. Okay students, अभी हम पढ़ेंगे कि ब्रूडिंग का मतलब क्या है। ब्रूडिंग यानी सोचना। As he was brooding in this way, वो उसी तरफ अपनी सोच में डूबा। The stag heard an arrow going swish across the pool. और जब वो ये सोच रहा था उसने क्या सुना कि एक एरो, एक जो तीर है वो पुल की तरफ आके गिर गया। ओके, यानी कि वहां पे कोई तो शिकारी आया था और उसने वो तीर चलाया और वो पुल के दूसरे जगह पर जाकर गिर गया। उसको वो बारहसिंगे को पकड़ना था।
At the same time he picked up the scent of hunters. With a quick turn at the same time he picked up the scent of hunters. उसको महसूस हुआ, उसने सूंघ लिया कि वहां पे हंटर्स यानी शिकारी आए हैं। Okay, with a quick turn he bounded away. पलक झपकते ही वो पीछे मुड़ गया। His legs carried him swiftly into the forest. और उसके पैरों की वजह से वो आसानी से जंगल में भाग गया। फॉरेस्ट यानी जंगल। The hunters were hot on his trail. The hunters were hot on his trail, but they were no match for his speed. वो जो शिकारी थे वो तो पीछे भागे, लेकिन वो उस बारहसिंगे की तरह, स्टैग की तरह भाग नहीं सके क्योंकि उसका स्पीड बहुत था। Soon the stag left the hunters far behind. और देखते ही देखते वो जो बारहसिंगा था बहुत ही आगे चला गया और शिकारी हंटर्स बहुत पीछे रह गए। Safe and out of the hunters reach, यानी सुरक्षित और शिकारियों की पहुंच से दूर। रीच का मतलब है पहुंच से दूर। द स्टैग स्लो डाउन, वो अभी थोड़ा सा स्लो स्पीड हो गया उसका, धीमे धीमे चलने लगा। सडनली, तब विदाउट रियलाइजिंग इट, उसको तब समझ में आया, he walk into a thicket. Okay, तब उसको समझ में आया कि वह झाड़ी में चला गया। There were trees with strong branches growing close together. और वो उस जिस झाड़ी में पहुंच गया था भागते भागते फॉरेस्ट में, वहां पे जो ट्रीज थे, जो झाड़, जो पेड़ थे, उनके जो ब्रांचेस है वो बड़े बड़े इधर से उधर फैले थे। एंड अलास, एंड अलास यानी कि अभी वो वहां पे आया। The same antlers of which he was so proud got caught in the thick growth. अभी क्या हो गया, जो पेड़ के ब्रांचेस इधर उधर फैले थे बड़े बड़े, तो उसके जो एंटलर्स थे, उसके जो सींग थे, वो उस झाड़ी में, वो पेड़ों की ब्रांचेस में अटक गए। ओके, कॉट यानी अटकना। The stag tried to shake himself free, वो कोशिश करता रहा कि उससे बाहर निकलने की। But the more he struggle, लेकिन जितना वो प्रयास करता रहा, the more entangled his antlers got in the branches, उतनी बुरी तरह से उसके जो सींग है वो उस ब्रांचेस में फंस गए।
वंस अगेन, फिर से एक बार, the stag could hear the hunter drawing, तब उसको महसूस हुआ कि शिकारी वहां पे आ गए हैं। क्लोज एंड ग्रू अफ्रेड, वो शिकारी उसके बहुत नजदीक आ गए। एंड अभी जो हमारा स्टैग था बारहसिंगा वो डर गया। अफ्रेड यानी बहुत डरना। एट लास्ट, और लास्ट में क्या हुआ, विथ ग्रेट डिफिकल्टी, बहुत कोशिश करने के बाद he manage to free his antlers and bounded away. बहुत कोशिश करने के बाद उसके सींग उस झाड़ियों के ब्रांचेस में जो अटक गए थे वो निकल गए और वो वहां से फटाक से निकल गया। आई रियलाइज, उसे महसूस हुआ, नाउ अब, that my ugly feet save my life, के मेरे गंदे पैरों ने ही मेरी जिंदगी बचा ली। I was so proud of these handsome antlers, उसको तो बहुत गर्व था अपने सुंदर सींगों पर। But they would have been the cause of my death, लेकिन वो सींगों की वजह से ही वो वो झाड़ियों में फंस गया था और उसकी वजह से ही वो आज मर सकता था। वेरी ऑफन, लेकिन we dislike the very things that are most useful to us. ऐसा ही होता है कि हम हमारे पास जो बहुत ही अच्छी चीजें होती है उनकी तरफ ध्यान नहीं देते जो हमारे बहुत काम आती है। ओके स्टूडेंट्स, तो आज हमने पढ़ा कि हर चीज बहुत ही अच्छी होती है, कोई भी चीज बुरी है या फिर गंदी है, हमारे हाथ पैर, हमारी फुल बॉडी, हमारा ब्रेन, हमारा जो माइंड है, एवरीथिंग is good. God ने हमें बहुत ही अच्छी तरह से बनाया है। सो हर एक चीज पे प्राउड करना सीखो और खुद के बारे में कभी भी कम मत, खुद को कभी भी कम मत सोचना। ये इस फेबल में ईसॉप ने हमें बताने का प्रयास किया है। अभी हम देखेंगे हमारी नेक्स्ट जो सेकेंड नंबर की फेबल है, the dog in the manger. अभी देखिए the dog यानी कुत्ता, मैंजर यानी कि ये जो गौशाला हम बोलेंगे इसको, या फिर जहाँ पे गाय को बैल को बांधते हैं वो जगह। चलिए अभी पढ़ते हैं। Once a dog was looking, एक बार एक कुत्ता, for a nice and comfortable place to lie down. Lie down यानी सोने के लिए एक अच्छी और कंफर्टेबल जगह ढूंढ रहा था। He came to the manger of an ox, लेकिन वो कहाँ पे आ गया, जो बैल, ऑक्स यानी बैल, बैल का जो घर होता है रहने का, वहां पे आ गया वो। And jump on to the hay to rest, और उसने क्या किया, उसने वहाँ पे जंप मारी और वहाँ पे रेस्ट करने के लिए आराम करने लगा। It was a very hot afternoon वह बहुत ही गर्म धूप थी दोपहर की। आफ्टर अ वाइल थोड़ी देर बाद the ox return from the field वो जो बैल था, वो काम से वापस आ गया। He had work hard in the hot sun उसने कड़ी धूप में बहुत ही मेहनत की थी and was now quite hungry hungry यानी भूख लगना। और अभी उसको बहुत भूख लगी थी। He stood in his stall and was planning to eat the hay that was put in the manger for him. He stood in his stall. वह अपने जगह पर आकर खड़ा हो गया। वो जो गौशाला थी या फिर वो जो जहाँ पे बैलों को बांधते हैं, उनका जो घर था वहाँ पे आके खड़ा हो गया। वहाँ पे जो भी घास पड़ी थी वो खाने के लिए उसने क्या किया, वो मैंजर में चला गया। However when he reach for the hay, however यानी कि जब तक वह रीच यानी पहुँचना, जब वो अपने खाने की जगह पे पहुँच गया जहाँ पर घास रखी थी, the dog saw him, कुत्ते ने उसे देख लिया। स्टैंडिंग इन द मैंजर, कुत्ता वहाँ पे खड़ा हो गया। He began to bark loudly at the ox, और वो बहुत जोर जोर से बार्क यानी भौंकने लगा उस बैल पे। Each time that the ox came near the hay, जब भी वो जो बेचारा बैल है घास खाने आ गया था, the dog snarled, barked and snapped at the ox, तो वो कुत्ता जोर जोर से गुर्राता, भौंकता और बैल के बैल के ऊपर झपटने की कोशिश कर रहा था। He would not allow the ox to eat his hay, वो कुत्ता उस बैल को अपनी घास खाने नहीं दे रहा था। Oxen are generally peace loving and patient animals. बैल जो होते हैं ये शांत स्वभाव के, पीस लविंग यानी शांत स्वभाव के प्राणी होते हैं और उनमें बहुत सारा धैर्य होता है। But finally the ox got upset and spoke firmly. लेकिन वो बैल अभी क्या हो गया, अपसेट हो गया, उसको बहुत बुरा लगा एंड वो उस कुत्ते को बोला, डॉग, कुत्ते, if you wanted to share my dinner with me, अगर तुमको लगता है कि मैं मेरा खाना तुम्हारे साथ शेयर करूँ, I would not mind it, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। But you neither eat the hay nor allow me to enjoy it, लेकिन तुम भी खाना नहीं खा रहे हो, तुम भी घास नहीं खा रहे हो और मुझे भी खाने नहीं दे रहे हो। It is of no use to you, और ये तुम्हारे कुछ काम का भी नहीं है। Then why don't you let me have my favourite food, तो फिर तुम मुझे मेरा फेवरेट पसंदीदा खाना क्यों नहीं खाने दे रहे हो। Don't Begrudge others what you don't enjoy yourself. तो फिर जो हमारा ऑक्स था उसने क्या कहा कि दूसरे अगर तुम बेग्रज यानी कि नापसंद करना, अगर तुमको नापसंद है वो खाना दूसरे का तो दूसरे को भी खाने से मत रोको। यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, हमने ये पढ़ा है कि अगर आपको खाने में कोई चीज़ पसंद नहीं आती है तो अगर आपको पसंद नहीं है तो ठीक है, लेकिन दूसरों को अगर पसंद है तो उनको खाने से कभी भी मत रोकना। और कोई भी चीज़ जो आपकी मम्मी पप, मम्मी पापा बनाते हैं घर में आपके लिए बड़े प्यार से बनाते हैं तो वो बहुत ही मन से खाना, क्योंकि हर एक खाने की चीज़ बहुत ही स्वादिष्ट होती है। So students, today we learn Aesop's Fables. This is for class 4, unit number 1. Do like, share, subscribe our channel. अगर हमारी स्टोरी, ये हमारा लेसन आपको पसंद आया है तो हमारे बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा। नेक्स्ट लेक्चर अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन आएगा। Stay healthy, stay happy and take care of yourself and your family. जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।